So guys, naggaraggy अगास अगर आपके पास भी Oppo खर फोन और ओर आपनी जो फोन की में मूरी के जो चीज़े होती है region पॉटो गाने उनको जो भी आपके फोन के पड़ी उनको आप चिप में करना चाहते हैं मेमोरी में अपनी तो आज के बारे में आपको बताने वाला हूं दो तरीके मतलब किया हूं को अपनी फोन में तो इस वीडियो को थोला सब्सक्राइब मत किजिएगा step by step by आप लोग को इसमें बताने वाला हूँ तो वीडियो पसंद आये तो इस वीडियो को लाइक करना मत भूलना और चैनल पर पहले वारा है तो चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ बैरे गूल को पर जरू कर लेजिएगा ताकि आप लोग को इस तरहीं इस सबसे पहले मिल सके तो जली बगार टाइम बतार वीडियो को स्टार्ट करते हैं तो यहां पर चिप बगार हम इसमें जल्दी से इसको डाल लेते हैं ठीक है तो वीडियो को थोड़ा सा भी कीप मत किजिएगा यहां पर आप लोग को step by step मैं आप लोग को बहुत easily तरीकी से बता देता हूं ठीक है तो यहां पर चलिए मैंने फोन में चीप जो है अपनी मेमोरी जो है यहां पर डाल लिए फिर आप लोग को सिंपल से फाइल मा जाना फाइल माने के बाद देख सकते हैं यहां पर जो आपकी phone storage है और यहां पर SD card दोनों यहां पर लग गए हैं ठीक ह SD card लग हो नहीं तो यहां पर फोन मेमory में जाते हैं, फोन मेमरी में जाते हैंके वाद देख सकते हैं., यहां पर कुछ step का तो यहां पर example के दोर में आप लोग को यहां पर phone memory की कुछ मतलब photo बगएर आप लोग को दिखा देता हूँ आपको कुछ भी हो photo video audio मतलब कुछ भी आप photo video कुछ भी मतलब यहां पर cut करके कर सकते हैं ठीक है तो यहां पर copy भी कभी system है आप देखिए माने मार्क लगा जाए है अगर आप यहां पर copy करेंगे तो copy का जो आपका phone में भी चीज़े रहेंगी और आपकी चिप के अंदर भी पहुझ जाएंगी और यहां पर cut करते हैं तो आपकी यहां से बी फोल्डर वहां पर select कर सकते हैं ठीक है तो आप कर सकते हैं और कोपी करना चाहते हैं तो पीवाले पर करेंगे वरना कड़ वाले पर क्लिक करके अपनी चीज जो है कहीं पर भी आप उड़ा कर रख सकते हैं